सब्सक्राइब लिया था कि अधार करते हैं तो हम अखंड समाज के एक अधार बन जाते हैं वैसे ही जब हम सुधा क्या शक्ता को ठीक्टी पहचानते हैं प्रफिती के साथ जूरतस को पूरा करते हैं तो हम शारभवम विर्फठा के अधार बन जाते हैं मानव चितना के अर्थ को देखें निया आधार दिखाये तो समपूरता धिकाये जीते हैं ताकि हर समद्ध में मेरी जो भागिदारी है, वो दूसरे के सुख के अर्थ में हो, और मैं तो अपने आपने सुखी बना ही रहता हूँ, समझ अभाव के साथ, वैसे ही प्रकृति के साथ जो मेरी भागिदारी होती है, इस प्रकार होती है, कि मेरे जीने से मेरे चारो तरह व यह मानव चतना कुलरत हैं और हम अभी जिस भी दाइरे में जी रहे हों हम इसे निकल कर इस पूरी संपूर्णता में जीना चाहेंगे कि नहीं तो यह दिखता है कि दो तरह के ट्रांस्वर्मेशन के पेच्छा है इस कोर्स में भी और हमारे अपने जीने में भी यह को परस्नल ट्रांस्वर्मेशन हो जाए हमारे में जख्तिगत उपसे परिमार्जन हो जाए ट्रांस्वर्मेशन को हिंदियें परिमार्जन कह र हमारे में personal transformation हो पाहें त्येतना में परिमारजन होका है जहां हम अभी जीव जी रहे हो सकते हैं यहां हम स्ब्धा के दायरे में जी रहे हो सकते हैं से बाहर निकल कर हम पूरे संपुर्ता में जी पाएं, समध संबंद और संदाइं तीनों को पूरा कर पाएं और जब मैं ऐसा कुनिशित कर पाता हूं, तो मानलक्स की पूर्ती होती है मेरी भागिदारी तो मानलक्स की पूर्ती करनी होती है तो सेसाइटी में होता है किए कि अच्छी बात यह है कि मुरे क्रप्ति के लिए आपदों करता सघून letter में मैं उता जलो होता है है Vladimir मेरे में होता है और नाहिक करना तो यहीं काम हमें है करना है कई बार यह भी भाव चला जाता है अगर इस बात को ठीक से ना समझें कि हम तो तब ही सुखी होंगे जो साइटी ट्रांस्फॉर्म होगा तो ऐसा बिल्कुल नहीं तो साइटी जहां भी है मुझे अपना रोल क्लियर हो जाता है और इन फैक्ट एक चीज और आपको ध्यान में आएगा कि जब हम सही के अर्थ में प्रयास करने होते हैं तो सही के अर्थ में जो भी प्रयास अभी तक हुआ है इतिहास में परंपरा में या जो अभी हो रहा है उसको भी हम देख पाते हैं अभी समाज में बहुत तरीके से ब करते हैं उतना सब्सक्राइट कर पाते हैं तो यह दो ट्रांस्वर्मेशन से होने नमस्ते आप यह सो साइटर ट्रांस्फॉर्मेशन जो जो वीचार और आपिक्षा के स्टेट पर हैं तो वहां से हम अपने लिचक करने दैख पाया हूं लिशा हो गया ह्योग होड़ाती है इस पे पहुंच जाएं तो हमारी एक सही समझ बन जाए मगर ये समझ में आ रहा है societal transformation में हमको क्या पेक्ष्टा है जैसे कि हम देख पाते हैं कि ये सभी level पे कही न कही conflict होता है society में तो हम सभी लोग ये देख पाए कि सभी लोग natural acceptance के level पे जाके अपने धारणाओं में हुए जो विरोध है अंतर विरोध है वो धीरे धीरे dissolve होके अपने मतलब सभी लोग ये coexistence देख पाए ये सुस्टैटल ट्रांस्फरमेशन का अर्थ होगा इसको अभी दोनों को भी है करेंगे जैसे पर्सनल ट्रांस्फरमेशन का तो मतलब ये हैं जो सामने स्लाइड पे हैं जहां तिर्फ कल्पना शीलता के आयाम में ही क्रियाशील है उससे आगे बढ़कर हम ज्यान के अनुभव के आयाम में भी क्रियाशील हो जाए तो जहां मानलक्स की पहचान ही नहीं हो पाही है बहुत सारे भ्रहंत्ति ओमें जीति हैं और steps कि बात करें परिवार की बात करें स inad! कि इसे प्रक्रिती की बात करें उसे उस्सेर्ट होकर हम इस मानलक्स को उप्वार पूजा कर पाय Candies जयसा अकल की शेरिंग से निकल कर आ रहा था और अभी तक की शेरिंग उस्टाही रहा है अगर जया की समझ पा रहा है तो कॉलेज में बातावार मन कर रहा है तो दिरे-ध्रे सेसाइटी के ट्राम्सामेशन हो रहा है तो हमारे इतना परिमाजन होता है उतना हमारे चारत रवस्याज उससे परिमाजन होने ही लगता है और नेच्टल अग्सेप्टंस पे हम एक है तो वहां से वह कॉन्सिक्ट जोड़ते जाएंगे मतलब जग जितना मुझके करीब पहुंचे जाए उतना उतना वह सब एक होता जाए तो चैहां को एक बड़ नाश्रल एक्षप्रन सपस्टू के दिखा दिन लगे और जैसा है वैसे में देख पाए तो ज्ञान का जो आयाम है वह प्रियाशील होने लगता है वह तायत इस्टाज रूप से हमारे अंदर चल जाते हैं जो जितना भी कन्षिक्ट है वह मेरे मानने कारण है जानना हुआ और कंशिक्ट इना गायब हो गया हट जिए नहीं बनाया वाता घ्रत चीजों को मान कर तो कंशिक्ट मेरा अपना बनाया हुआ है स्वेम में समाज मे कि हार ada है हम को अनतर कर नेसाल बनाया हुआ है है मेरे किस्धे सब्सक्राइब में लिकाले इसी पताई नहीं स्वेल हैनका शिख में तो हम शुक माने रते है उसको हम लेका लगे रहते हैं और संग्रा का काम कर रहे हैं में अवीं पतान के चाहना सुथिक्ट घ्राम Tech अ हम चाहना सुविधा मान लेते हैं और फिर उसकी निरेंदर्ता बनाया रखने के लिए हम असंख अनंत सुविधा संग्रा में लग जाते हैं तो यह सम्झीचे वाले स्थितियां उत्पन हो जाती है अब इस्थितिये समाज की कोई साधन भीन हो या साधन संपन हो लक्ष एक दोनों का एकी रूप में है अधिस अधिक सुविधा संग्रा हो जाएंगे इसलिए सुविधा को करने में रखके जितना भी समाज में काम हुआ वो पूरा नहीं पड़ा एक लंबा स्ट्रगल रहा ह कि सबस्विधा मिल जाए बड़ सुविधा करने को ततपर हो जाता है तो फिर कोना हमी शासन करें तब आएंगे इतने भी सुविधा केंद्रित विचार से सरकारे बनी वो सरकारे बहुत ज्यादा जी भाई अभी चल रहा है तो हुई थी कि भाई सबस्वार्ण सबस्वेब से मिले उसमार संद्रा मिले जिसमें च्छमता है उसके घिए से बढ़नाओं के बीच में अपने आप में भी ऐधारिती जी क्योंकि वो सही वो सिविधाओं के आधारिती तो जी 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 उपलब्धी दिखाई देती हैं वो सिविधाई दिखाई देती है कि असको जान retrospect में पाते है जैसे में कहते हैं कि अगर आदमी बीखोश हो यहां के सब्सक्राइब वो ध्यान से हटिया, इसलिए सुविधा को लक्ष बना के बना गया, दूफी तरफ अगर देखें, तो लोगों ने कहा कि भाई नहीं, इसमें जितना सुविधा संग्रक का पोटेंशल है, इसको उतना आउसर मिलना चाहिए, कापिटिली जन त्यार हो गया, जी, बड़ दोन हाँ, मतला उसके साथ बहुत सारे और निकलेंगे डिफरेंसेज, बट अल्टिमेटरी देखें, कि उसको की शुदा के अंदर में है, इससे समाज वह उस्थानी उसकती, इससे व्यक्ति में भी उस्थानी उसकती, व्यक्ति भी अपने आप में, अभी समरिद नहीं में देखा जाएं, तो जिस तरह से हम अपना आवरनेस पानी के लिए, या ऐसी ऐलेक्रिसिटी के लिए, ऐसे छोटी-छोटी से शुरू करें, तो देखते, मैं देखा रहा हैं कि हम कही बार खुद में ही परिशान होने लग जाते हैं, क्योंकि, मैं खुद ही परिशान होने ल परटलाविटूदीं natal अपने साथ से करो इस समझना चाहरे हो कि मितलब क्या करना चाहिए या उस चीज के लिए बार भर बोलना चाहिए या बच्चों को दे लिए या मेड के लिए ऐसी सब चीजे मैं अपने सराउंडिंग में देख पाते हो तो मुझे मतलब मैं कई जगा पैसे देखते हूं फैमिली में या किसी किया जाती हूं तो तो मुझे मतलब थोड़ा परिशानी होती है कि यह लोग कैसे इतना वेस्ट दर्द है तो अगर सालुशन तो नहीं दिखता है इभी राजिक अपने आप में तब है मानौ के श्वां में प्रीमाजन के लिए कारक्रम नहीं है शीजी ли ते ना फिर के साथ जो भी बात हम कहते हैं, उसको सुखेंज को है अपिसमें कोई सूख है जैसे हम लाइड जला कर छोड़ दे रहे हैं tejala kuynे की तरह जी हो रिए जिसनी सांसाधुन की बरगादिटी हो रही कि बिल जी का बिल अब ज्यादा आएगा और अपनी कमाई से हमको लगाना पड़ेगा देना पड़ेगा और उतनी कमाई है नहीं तो लोगों को प्रिसम लगता है का उसका करने की तो अभी क्या है कि हम कमाने और खर्च करने के बीच में जो समीकरन है उसको देखते हैं सदु हैं हैं तो फिर वहां पर हम सब्जाग हो जाते हैं तब है जाता है तो ड्यक्ति के पास तुछ मे परिमार्जन के लिए अभी निश्चित कारिक्रम नहीं यह यह काम अपने को स्वैम में भी करना है, परिवार के सदस्यों में भी करना है, तो हमारे अंदर स्वैम में काम यह शुरू हो जाए, उसमें यह भी एक आउशक भाग होगा, ति ऐसा हो सकता है कि जब आप दूसरे के दिहाने करशन कराती हैं, दूसरा आपका अनुसार नहीं चलता है, तो आप स्वैम में दुखी हो जाती है, या निराश हो जाती है, और सम्मंधों में उसका एक रिफ्लेक्शन आने लगता है, तो लोग भी फिर उससे उत्साहित में ही मेस्ज़ करते हैं, जी भाहिया, वो डिपरेंस की बात करूं, जिसे अभी घर में स्थायोगी कि जो भी है वक्ति, वो तो उस चीच को गलकुल समझ ही नहीं रहा है, और हम चाहते है कि वो भी समझदार हो, तो वो कनेक्शन नहीं बैठ पाता है, उससे हम को ही परिशानी होती है, और यो वोग इस तो उस चीच को उस गयाप को मैं कैसे समझू, ये मैं थोरा से समझना तो आपके लिए भी जरूरी है कि जो परिमार्जन लिखा हुआ है तो इसके लिए हम ठीक से काम करें तो क्या हुआ भी हम दूसरे से अकर अनुकुल भाव पाकर या कोई अनुकुल संवेदना पाकर सुख्योंने का प्रयास करते हैं और नहीं पूरा होता तो निराश होते है कि जैसे यह भी अनुकुल भाव है कि हमने कहा कि वह रॉठ बंदो और अगलेनि लाइट बंद किया और हम दुख्य हो गए जैसा निये कि घर में व्यॉफ्ता हो जाएगी जैसे लेक्ति में परिमायran हो जाएगा व्यक्ति में परिमाजन के लिए तो उसको निरंतर सुखा जो सुरोथ है वो दिखाई देना जरूवी है, समझ में आना जरूवी है, उसको वो पूरा नहीं कर पा रहा है, इसके लिए गौन मुद्दा है, तो हम पहले उसके लिए बात करेंगे, तो उसको हमको यह भी देखन आई था है, जब वो शुषुता, फिर वहां से हमने उसके अंदर जो सूचना भरी, उससे उसके अंदर हो सकता कई प्रकार की मानिताइं बन गई, हम नहीं भरी होंगी, परिवार के नस्दस्यों ने भर दिया, समाद ने भर दिया, अब उसका प्रियर्णा जो है, वो अगले को प्रियर्णा बने की तो समझ में आएगा, तो हम अपना कारकम तो निश्चित रखेंगे, ठीक ना, बट हम दूसरे के साथ उधारता पूरक उसुठ होंगे, तो जो हम लोग सम्मान के लिए पूरक्ता की जो वहां पर डिसक्शन करते हैं, ति दिखता है कि अगर मुझे लगता कि मैं ज्यादा समझदार हूं, जिम्मेदार हूं, तो मैं पहले दूसरे के साथ जिम्मेदारी पूरक जीता हूं, उसको संबंद में आश्रास करता हूं, ताकि उसके अंदर समझ ठीक्सित होने की तत्परता बने, फिर मैं उसको समझने में सहयो करता हूं, दूसरी बात आपको यह भी दिखाई देगी, यह बात पहले शाद आपके साथ ही चर्चा हुई तिया कि यह भी दिखाई देगा भी जो परिवार का आश्या है हमारे लिए वही चार-पांस लोग हैं और उनमे ही हम गहमा गहमी करते रहते हैं और पूरा नहीं होता तो परिवार का नोशन अब भढ़ावा दिखाई दे तो थोई दिर पहले हम लोग बात कर रहे थे अंडिवाइड़ सुसाइटी का अखन समाज का पूरा समाज ही मेरा परिवार के लोग अभी हमारी बातों पर ध्यान नहीं दे पाए तो उसर दिया जाए समझने सोचने का उस पहले जा उसके साथ और जो फैला हुआ समाज है वहां समय लगाएंगे तो जब तक यह भागिदारी फैल करनी करते हैं ना परिवार से बाहर समाज में तो परिवार में अब व्योस्था को देखे हम भी दुखी होते हैं और परिवार भी हमारे हर बार रोक तोक से दुखी हैं बट जिसको डॉमिनेट कर दिया वह भी आसा नहीं कि डॉमिनेट होकर उची बैट जया वह भी तैयारी कर रहा है कि बस थोड़ा और बड़े हो जाए फिर रियाक्त करेंगे और भाईया फिर जो नहीं हमारी सुनता हम उसको छोड़ने छोड़ना सोचने रख जाते हैं बस इसको छोड़ दो इससे तो बनी नहीं सकती है वही वही तो अभी तो यह भी जरूरी है कि पहले आप तो पूरी निष्ठा ततपरता के साथ स्वैम में काम करें दूसरा परिवार के सीमा को सिर्फ वह चार-छे लोगों में ना पहचाने पूरा विश्व ही परिवार है वह समय लगाएं नशी पर हमारे साथ क्या होता है कि जैसे हम वो सिच्वेशन नेहीं अपने आपको एंडल कर पाते है कुछ अटकते हैं तो यह बहार ही कैसे निकल़ों जिसमिने घरमें व्यवस्था नहीं बना पाघारे तुब्या बाहर क्या भागी-धारी कर पाउंगी और क्या व्यवस्था बना पॉंगी ऐसा मेरे मन में आता है यह आज यह विचार ठीक नहीं है कि अभी हमको यह बात स्विकाड़ने कि अगला व्यक्ति भी मानों ही है मनुस्य है कि ना परिवार के भीतर हो या बाहर हो तो ऐसा ने कि परिवार के भीतर है निकल के कुछ करने जाओं तो ऐसे लगता है घर तो पुरा व्यवस्ते छोड़ दिया है और बहुत अच्छा-चा कर रहे स्ट तो वह ब향ता है कि क्षाइब परिवार करेंगे करें तो दिखेगा आपको सामने ड्यागराम बना ओगा है कि उपर की प्रियाओं को जागरत करने के लिए जरूरी है कि मैं भागीदारी करो यह देखिए ब्लॉक में ना दो शब्द लिखे में एक आई और एक जी है ना तो यह मुझे स्वय में जो काम करना है वो यहां है अनुबहुत तक पहुंचने के लिए साथ में मुझे इनिव स्वय में परिमाजन की संभावना विक्सित होती है और जितना मैं स्वय में परिमाजन के लिए निष्ठा पूरो काम करता हूं उतना बाहर भागीदारी के लिए मेरी निष्ठा विक्सित होती है तो यह दोनों साथ साथ चलते हैं हम सोचें कि बाहर वाले को रोक कर स्वय म तुम्हांज ही पार हैं एक हम ही मिल गया इन को शुबास से साम तक उप्देश देते रहते हैं नियुक्क डिक्तेट करते हैं मैं आधने करने समय करूंगा जाना या माना ठीक हो जाता अश्यस प्रकति के लिए कुछ करेंगे यह सब हम खुद से ही अपने अंदर माने ताया बना लेते हैं जो चीक नहीं है तो यह साथ साथ होता है और युद्ध पूरक है यह बात दिखाई देनी कि रूलिये प्लिए यह गरत तो यह गरत पार ही हो जाएंगे तो फिर इसके बाद आपका उत्सा और कम हो जाएगा कि ना अंदर कुछ हुआ ना बाहर कुछ हुआ यह कारकम ही बेकार है जाहां पहुच जाएंगे जी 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 इसमें कई साथ ही फ़फ जाते हैं हम लोने देखा भी कई साथ ही फ़फ जाते हैं तो ऐसा नहीं है इसको बारिकी से देखें तो इकाई हर्चन स्वैम में क्रिया है और परसपर्ता में क्रिया शील है परसपर्ता को रूप कर हम सोचेंगे स्वैम में क्रिया की पूर्णता हो जाए पूर्णी उसे विक्सित ह हो जाएसा होता नहीं है तो मैं हर्चन हूँ भी और भागिधार भी हूँ भागिधारी को रोक कर सोचिए कि मैं स्वें में पूर्ण हो जाओं ऐसा होगा नहीं बढ़िया विया ची बहुत अच्छा ध्याना कर्शन होगा किसी के वेवाद से हमें थोड़ी से समय के लिए ही तो हमारी श्यप्टिंग में कहों पर हम शछ्थितन हैं तो आप को यह देखना है पहली बात तो उपलब भी किये है कि अब आपको छलाहत दिखाई दे गया व्यटों जलाट हो जाती थी अगला भें की दुख्ए और उसके बाद वे में को छोशनी होता आता तक हमने कुछ अब जलाहट आपने किया और आपको दिखाए दिया पिर आगे दिखाए दिए कि जलाहट का भाव तो आया हमारे अंदर भले जलाए नहीं तो अंदर अंदर जलाहट चली जो पहाने निकोगी यहीं स्टितिति यह तो बड़ी उपलब्धी की बात है, पहले तो तो उसके लिए अपने को देखना होगा तो क्या बने यह बात है कि कई बार हम इससे गलत भाव को देखकर पीडिस होते हैं दुख्य ओते हो वह हमको लगता है तो यहां हम सैस्टुटी धेखेंगे अपनी तो हम को दिखता है कि जो वेक्टी बार-बार कहने के बाद गल्ती कर रहा है यह इसके योगिता की कमी है चाहने कमी नहीं है कि हम लोग जब भार किसी को समझाने जाते हैं या हमने कोई समझ्या दिखते हैं तो उसमें जो मेरी समझ कहती है ह्पालागी तो वहां पर यह देखा जाएगा कि हमारी उसमें। कि वहीं है उस्सामने के कितनी भागेदारी हैं तब और हम उसको बता सकते हैं hearts समझा सकते हैं प्रेडिट कर सकते हैं अगर हम देखते हैं कि उस समय कोई हम उसको समझाने जा रहे हैं को उसमें केवल हमारी वागिदारी या उसकी वागिदारी नहीं है तो सायद को नहीं समझ पाएगा वो मोटिवेट नहीं हो पाएगा दूसरा अगर हम किसी को भी कुछ समझाने जाते हैं इसे कुमार सर आब आम को समझाते हैं अब हमें बताते हैं बहुत अच्छी तरीके से आप टैगल करते हैं तो हम आपको अंडेस्टेंड करते हैं क्योंकि हम समझते हैं कि आपको आपको से चीजब बता रहें तो सेवं चीजब सामने वाला भी एक परसेप्संस बना लेता है जिसको हम लोग कहते हैं जो सच्चाई है हाना तूट कहेंगे हम लोग रियलिटी इसे कहते हैं नेचरल एक्सप्टेंस तब ही आता है आपने अच्छा ही जांपर गी है कि सामने वाले बैक्ति को जो हमने बताया कि पानी कि यह उन्हें लेक्टिसीटी को बरबात करा है या पानी बरबात करा है तो ज उसको अपना भी कंट्रोल गर लेगा तो सेंव सिच्वेशन यही है कि बहार जो भी हमारा पार्टिस्पेशन है हम अपने आपको मजबूत कर चरहें अपने अच्छी तरीके से प्रूथ का रास्ता आपना आख के रखें अपने तर्प से और वाकी समय पर सारी चीज़े ध पर खेंग को स्वय में देखें वो तो हर चंद हर संबन में एक ही प्रकार से है उभै सुख उबहे सम्रिद्धि ना बट जब आते हैं तो इस प्रेशन में फिर हमारे संबन्ध में अभी किस प्रकार से निरवा हो रहा है उसके धर पर तैय करते हैं तो अगले वेक्ति आप बैंक में काम कर रहे हैं और सामने काउंटर पे लोग आ रहे हैं और क्यू लगी हुई है अब उनके साथ मेरली आपका एक संपर्क हो रहा है कुछ मिंटों के लिए वहां पर आप एक आरकम नहीं बनाएंगे समझाने का वहां तो वेक्टी किसी परपत से किसी काम से आया हो उसका पूरा कर देंगे तो वहां भी आपकी भागिदारी तो निश्चित जब भी आउसर मिलेगा या जब भी कुछ और संयोग बनेगा तो उनके साथ इस तरह के हम योजना कारगरम पर काम करेंगे पर तो हमारी भागिदारी निश्चित है तो इन दोनों को और लग करके चलें कि मेरी भागिदारी तो हर संबंध में एक ही प्रकार से है यह सेल्फ कर डेवलप्मेंट हो जाए यही मेरी भागिदारी है अगले के अंदर ट्रांस्वर्मेशन हो जाए यही मेरी भागिदार यो खिए देट उसको में इसमें वक्व script करोंगा कंवे उसे बहुत सरह चीजों काकिलन करके ही की अब मेरा कंट इंस Emmy कितना है अगले कंट अगार सभी अब हैं रहारे समंध्त का निर्वाह अभी सबकिस प्रकार से हुआ अगे के लिए परिषिति क्या है वातावन कैसा है इन सब को ध्यान में रखकर मैं उसको करूँगा ऐसा नहीं कि हर विक्ति के साथ मैं जैसे ही बैठा और यह सब बाते समझाने लगे अगला विक्ति हो सकता है कि इस पुरे वस्तु के प्रती विरोध में आ जाए यह काउंटर पर खड़ा ह लेकिन फुरा काम मेहनत तो अपने पर कमी ही थी और उसके बाद परिवार को चेंज करने में लग गए कि नहीं पहले यहां होगा फिर बाहर जाएंगी उसमें काफी परेशार हुई मैं ऐसा बोली हूं अभी जो दीदी बात करें थी ना उसी की बात करें उन्हें तो उसमे में बहुत परेशा नहीं लेकिन अभी जब आपने का थी ऐसा नहीं है कि पहले में फिर परिवार फिर समाज और फिर परकती हम जहां भी कोई सामने है और तो उसके साथ हमारी क्या अंडस्टाइनिंग है कि तरह से हैं हम क्या समझ रहे हैं उससे की को सकता है सिक्वें कुछ ड़िए अगया है है नहीं कि दूसरों परिमाजन कर पाऊंगा उतना ही में दूसरों के परिमाजन में सटीक धंग से भागिदार हो पाऊंगा तो मेरी भागिदारी चार उस्तर पे होगी इसलिए आप देखें तो वर्क्षोप में जाम बात कर रहे है तो चार परिवार में जाना इसा तो कभी नहीं कह रहे हैं हम करें हर्चन आप हर उस्तर पर जी रहे हैं हर्चन आप स्वेम में जी रहे हैं आप एक परिवार के फदर से भी हैं समाज के किकाई भी हैं प्रकृति के किकाई भी हैं और हर्चन हर अस्तर पर आपको व्यास्ता पर समझना जीने की बात कर रहे हैं और जब मैं परिवार समाज प्रकेति के अस्तर पर विवस्था में जीने जाता हूं तो मैं दूसरे के साथ सम्मंध का विवस्था करने लाफ परूं गहीं। अगर मैं रोक रहा हूं तो मेरे विकास में बात हैं। जीने हैं। को कैसे उस समय अपने आप से बात करके चीजों को जो भी चीज सामने हैं, प्रकती है, चाह जीव है, चाह प्लांत है, चाह दूसरा human being है। तो कैसे उस समय अपने आप से बात करके उस को यह मतलब डे टूड़ प्राक्टिस में कैसे अपने अपने थोट्रॉंग्स और उस संमंझ को यह किया जाया ऐसा. प्र्कतिस में कैसे लाया जायाई। सब्सक्राइब नियुक्ति को बढ़ाना है उसके इना जब भी आप किसी काई किसाथ मिर्वा करना जाते हैं चाहिए मानव हो याश्यष्प्रक्ट्टि कोई काई حह तो मत работать, हैं जो में अपने बच्चे को साथ व्योहार करना है थो सकता है क्या है मैं जग अपने अंदर ऐसे ग्वेशन्स रेज करूँ गा तो मेरी सजग्ता बढ़ती है कि वम जे मानकर जीने कहमारा भ्यास दोन पुष्टन नहीं करते हैं तो प्वेशनिंग करना शूरू करें यह क्या है यह थम्यों है इसका मेरी भागीदारी किया है कि इसको मुढ टूर निंग करना शुरू करें तो शॉज़क्ता और बढ़ेगी तो अभी एक अभ्यास की तो पर हम जीते जाते हैं जीते जाते हैं चालों तरभ लोग जी रहे हम भी जी रहे हैं हाँ ज्यादा तर लेवल जो जो सारीधिक लेवल पे हैं सायको लॉजिकल ले तो प्रश्रीर की नीड अलग अलग है और सब मिलके चलना चाहते हैं तो फिर वही बात हो जाती कि नजरिया प्रस्पेक्टिव सब अलग अलग है और एक लेवल पर अब तफी अभी तो चीजे विखती है कि अब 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 काम शुरू क्या है लेकिए समय तो हम सब के पास है यह बंद मुआ चॉबिज गंटे आरे के पास है उसके सभी उक करने की बात है बस अरत्तलि आज को बड़िया क्या पराब्लम होता है वही क्रवाजन ऑड़ इंतल्मक्राण यह जो आप जार्णल जो बोलते हैं जैसे आप बहुत बार भूल रहे हैं लेकिन हम प्रूली बहुत बहुत जो नहीं फॉलोग किया है लेकिन आभी हम सोच रहे हैं तो आपके लाइबिल्टी इंकम एक्सपेंडिचर प्रॉफिट लॉस अब बढ़िया जनल बनाते हैं अब बनाना है कि असे अब आप से जानने जा आप तो मेरा बासा में आप सामझा दिया तो एक बहुत यूज फूल होगा आरो अट्रेक्टिव होगा लाइक बुलिया प्लीज थी तो आपको यह बनाना है कि हमको क्या भी तक समझ में आ गया है हां जासे जाएगा तो और भी चीजे समझने के लिए इसको हम लिखते जाएंगे तो आप डेट वाइज तो उपर में अभ्यास किया जो बात इसको लिख दीजे इसके लिए अग्दम बना लेते हैं जो बहुत सुसरा भाई बहन हम लोग कर रहे हैं मालूम है लेकिन करेंगे अभी से ओके तैंक यू बना लिजे जी बढ़िया था कि दूसरा वेश्ति हम पर हमला करें तब क्या करना चाहिए तो अपने शरीर के जो प्रती रक्षा करना है यह भी हमारे नेचरल एक्सेप्टनस में ही है तू प्रोटेट अवर बॉड़ी और जब भी कोई हम पर हमला करता है तो अपने आपको डिफेंड करना यह भी हमारा आयद करता हुए है भगवत गीता में भी यही का है इसमें छे तरह के आतता ही कहे गए है और जो आतता ही है वो यह कि दूसरे की जो मतलब संपत्ति को अग लगाते है यह दूसरों पर अभी रुकिये अब वहां उसके डिकेलिंग में जाते हैं पहले तूम को यह दिखाई थे कि दूसरा अपको क्यों मारने दौरणा है जाना चाहिए लेकिंगे जब सीच्यूएशन अराइस हो जाती है तो इंडियान पिनल कोड भी दूसरों की तूसरों की हत्या मतलब है उसको यह कहा है कि दूसरों के प्राट लेना भारतिया दंशाहिता में कोई अपराद नहीं है साथ इसी सिच्यूएशन है कि जैसे अटैक है या कोई किसी पर रेप करने आता है या कोई किसी पर अटैक करने भी कोशिश करता है तो उसके दूसरों की मृत्यू करना भारतिया दंशाहिता में पूरी तरह से अलाओ गए सेक्शन 96-106 जो कि क्रिमिनल लायर हूँ है तो इसलिए हम बता रहा हूं कि इसमें और दूसरी बात भगवत किता में भी कहा है कि शुद्रम रुदय दौरबल्यम तेक्तवत तिष्टा परंतपा और ये भी कहा है कि तसमाद युद्ध्यास भारत है तो जब सिच्वेशन अराइज हो जाती है तो सेल्फ प्रती रख्षा करना ये भी हमारा नैच्रल एक्सेप्टंस है ये कहीं नहीं कहा गया है कि कहीं बात ही नहीं है तो इसमें सिर्फ हमको ये देखना चाहिए कि जो कॉस है दूसरा जो क्यो कर रहा है तो जो प्रिवेंशन के लि या भारतिया जर्ण साहिता में कोई भी इस तरह का प्रतिबन नहीं है तो उन पर मतलब एकी सेल्फ रख्षा में हां लेकिन ये नहीं होता है कि जो प्रपोर्शनेट होना चाहिए इंडियान पिनल कोर्ड में भी प्रतिबन है कि जैसे पूलिस आती है तो हमारा राइट- सेल्फ डिफेंस खतम हो जाता है क्योंकि फिर कश्टडी में लेता है कश्टडी का मतलब होता है अभी रख्षा मतलब वो कानून की अभी रख्षा में माना जाता है दूसरी बात एक फिर ऐसा नहीं है कि जितना प्रपोर्शनेट है उतना ही हमको करना चाहिए यह नहीं कि कोई भी उसमें बात इसमें नहीं आती है कि अपनी प्रतिर अर्शा करना है दूसरों की प्रतिर अर्शा करना है और मानलों किसी पर कोई अटैक हो रहा है चाहे वह पर सब्सक्राइब करने वाला काम है इस पर तो प्रतिकुल प्रसितियां बनती रहती है अगर हम सब्सक्राइब को शरीर मान के जी है तो उसमें बहुत सारी प्रतिकुल प्रसितां खुदी बनाते रहते हैं तो पहले स्वय में जो करने का काम है उसको हम देख लें दूसरी बात कि अगर कोई आसी परिशिती बन भी गई तो जो पीनल कोड है अगर आप देखें तो यह कोई निवर्सल तो है और नहीं कॉंटिनिवस हैं तो यह पीनल कोड भी समय के साथ बदलते रहते हैं एक देश दूसरी बात करना जो है यह अपना उस वह हम का भी दूसरी बात हो रही है कि ना तो धर्मशास्त के अधार पर हमको जांचना है ना पीनल कोड के अधर पर जांचना है अधर पर बात करें तो नाश्रल एकस्टन पर भी यह कि सबसे पूचा जाएगी आप पर एटाग होता है या पकी बहन पेटी पर एटाग होता है तो आपके लिए क्या नैश्रल एकसेप्टेबल है तो सबका जवाब यह यह उंगा कि हमको डिफेंड करना चाहिए प्रतिर अधर्म के खिलाफ है और यह आतता ही लोग है तो इसलिए इनको मारने में कोई पाप नहीं होता है और इसलिए उसमें अब बार बार शिफ्ट हो जा रहे हैं लेकि इतिहास में महाभारत का युद्ध हुआ उसके पुरी प्रिष्ट भूमी बनी अभी क्या होता है कि जैसे हमारे समासाथ कोई प्रतिकूल परशिती बनती है हम तो अपने बारे मान लग कि हम तो धर्म के पक्ष में है अगला धर्म के पक्ष्ट में है नहीं को धर्म का पता है नहीं को धर्म का पता है हम अपने को अर्जिन अपिश मान लेते हैं हम अपने को अर्जिन अपिश मान दूसरे को अधर्म के पक्ष में दूसरा भी कर सकता है और अपने पुझक्ष नहीं निकलेगा इस बात से निकलेगा कि मैं भी जहां पर हूँ, जिस छन में संबंद का निर्वाव कर रहा हूं वां मेरे इंदर भाव रहा है, तो बहुत कम सभावना है कि ऐसे परिसितियां बनेगी अगर मैं सुविधा क्या ठीक पहचान रहा हूं संबंध पूरोग निर्वाह कर रहा हूं तो बहुत कम समहोंना है कि यसी समभावना बनेगी तो अपने हैं ट्रफ थीलें यौ पूरा करें वह पूरा नहीं करते हैं है हुआ हम खुद गलत जी रहे होते हैं और जब प्रतिकुल प्रश्चे फ्टे हैं तो अपने आपको मान लेते हैं कि हम तो भी अरजुन है और दूसरा को रहा है फिर वहां भी गलती हो जाती है पहले हम समझें तो अभी देखिए माभारत में जो कहा जा रहा है जीता में सब्सक्राइब करना नहीं होता है हम राग द्वेश में जी रहे होते हैं बड़ जब दूसरे से विरोध बन जाता है तो हम कुछ श्लोक को कुछ बातों को लेकर अपने आपको जस्टिफाई कर लगते हैं तो हम राग द्वेश्वे तो पहले मुक्त हो जीना है इसी से जाते हैं तब जाके राग अध्यस निकल पाते हैं नहीं तो दूसरे समंद की रहे तो फिर विरोध नहीं होंगा सही बाद है फिर जब लिए हो सही है अभी रुकीर कि अभी जो पना हुए ना इसको तो थुरा हम ठीक से अपने उपर काम करें क्या होता है कि हम स्वेमें ट कि पिर जो शिफ्टिंग हो जाती है हमारी कि इसके कारण फिर हम सबस्क्राइब जाते हैं तो पहले हम अपने आप में तिस्ताम को सुनिशित करें फिर बागी जिए हो जाएंगी हमको दिखाई दे कि जो गलत कर रहा है शोफन कर रहा है वो भी मेरा संबंधी है समझ के भाव पुनिशित नहीं होता वह सुविधास अंग्रे के लिए दूसरे का शोफन करेंगा है कि इसने किसी रूप में करेंगा कभी हमको डखायत लगता है कभी चोड लगता है कि उपर बैठके कोई पॉलिसी बना रहा है वैसा हमारी जेब का पैसा दूसरे की जेब में चला जा यह जो जगन अपराधी है जो जगन अपराद कर रहे है इनके बारे में दिखाए दिता है कि आप से कुछ समय पहले मासूम बच्चा था ना तो इसको परिवार में सही शिख्छा मेली ना सही बातारन मिला ना शिख्छा संसकार मिला फॉर्मल एडूकेशन में तो ऐसा हो वह तो खेर क्रिमिनलोजी में बारह अलग अलग त्यारी है कि वह अभी वह तोपिक नहीं है हमारा भी अभी वह त्यारी को एक तरफ रख दीजे है ना वह तो अभी समाज में लोग जैसे जी रहे हैं उसको नियंद्रिश चाने के लिए थेयरी बनाया गया है अलग अलग और पूदेंट मैं कैसा जीएगा इसा कोई वियूरन नहीं है पूरे लोग की सारी बूस ठाके देख लिजे एक पूदेंट मैं क्या होता है उसको कोई डिस्क्रिप्शन नहीं है हाँ मतला बहुत गंभीर मुद्दा है अप इतने भी ये शास्त्रम पढ़ा रहना उसमें स पूदेंट मैं क्या होगा कैसा होगा उसकी समझ किया होगी इस पे कोई ग्योरन ही नहीं है पूरी बात में पूरे लौक के इतने बुक्स है तर देखते हैं कि कम सर कम सो बुक्स उसके राक में दिखा जैते हैं जबाद ही आप किसी बुठा के पढ़ लिजिए अश्या मैं कर lisa4 यह है अले जा दाए तो सामद किसे नहीं hairstyle आट ऊछा है तो समझ को कुछ लोग पसंद म paran लेते भी समझ ज है गलत वो है इंटर्प्रेटेशन मेरे काल से जी जी तो हमको तो पहले स्पस्ट हो समाज मतलब यह जो उपर गड़ा है समाज मतलब पसंद यह ना पसंद यह लाइक डिसलाइक नहीं है जैसा दुखांदार बोलते कि आपको समझ नहीं आ है समान लिए भी ना जा रहे तो ऐसे आद देखेंगे कि अभी यतने भी बुक्स हम पढ़ रहे हैं उसमें क्राइसिस है लॉआ में पूडेंट में के बारे में कोई डिस्क्रिप्शन नहीं क्या होता है कैसा होता है साइकोलोजी में सुरू में लिख देते हैं कि इतने भी यहां पे सिध्धान से लिखे जा रहे हैं यह सिध्धान दो तरह के लोगों पर लागो नहीं होंगे एक संत पे और दूसरे पागल आदमी पे फिर बात सुरू करते है हां यह क्राइसिस है आज के दिन एजिक्वेशन में क्योंकि जो जशी मानों है, उसको हमने संत कहा दिया सिलेबस से भाहर दिया पूरे लव में हमने Prudent M impact को सिलेबस से बाहर दिया उसके बारे कोई बात नहीं करेंगे हमें तो पहले यह बात करने कि Prudent Bント होता कै यह उस्का आचनब क्या होता है कि आपको दिखाई देगा सबस्ट उसे अब कुछ आदने तो अब को सकता कि पहचान कैसे होगी इसा कोई विवरं नहीं है कि और एक क्राइसिस है पर रहें अपर यह कोई बात नी करते हैं और फिर रहें आपराद हो क्यों रहा है और अपराद बाहर एक्सप्रेशन में बहुत बात में हो रहा है। परण परण नहीं है पूरे एडूकेशन सिस्टम में ना दिमाग के बारे बात होती है तो कि मानों को शरीर मान लेते हैं बढ़िया बढ़िया विरेंजी इस पर बहुत सारा श्कोप रहेंगा तो आपके धिया नखना होगा कि यह जो हमारी शिक्टिंग हो जाती है ना तो अ इसमें अनालिसीस ही होगा उससे कुछ निकलेगा नहीं तो मतलब वहां जो रियलाजिशन का बात कर रहा है तो वहां जाकर हम देखें नहीं देखते हैं तो फिर वो पुलट कर आते हैं तो नाच्रिल एक्सिप्टिंस का बात जो शुरू से हम जो पी तू से सुरू किये थ लूप में तो तब हम जाते हैं तो यह डेवलपमेंट है तो जब हम अनुभव के स्थीति पहुंचते हैं तो हमको वहां पर दिखाई दिता है कि जो कुछ अभी हम आंशिक रूप से समझने का प्रयास कर रहे थे वह हमको अब शुन्ने में संप्टिता के अधार पर पूर अधर व्योहार कार भागीदारी दुख जाएगा बल्कि अवो फूर्ण हो जाएगा आचरन की पूर्णता हो जाएगी ज्यान की पूर्णता हो जाएगी तो यह लूप नहीं है वहां से तो नाचुरल एक्सिप्टन्स नहीं देखने से तो पूर्णता नहीं होगा ना तो परपल कलर में जो लिखावाय उपर में इसका जो पोटेंशियल है मेरे अंदर वही मेरा नाचुरल एक्षेप्टेंस है जी इसको देख पाता हूं तो रिलाइशन आता है ना साथ इसको मैं पूरी तरह से देख पाता तो रिलाजेशन दोस से पहले कॉंटेंप्लेशन अंडरस्टानिंग इसलिए में काम कर रहा होता हूं